शेहनास गिल का पारस और दिवुलीना पर पलटवार कहा उनकी सोच उनहीं को मुबारक आखिर देवो पारस के किस बात ने कर दिया शेहनास को इतना जादा गुस्सा वेल क्या है पूरी खबर चल ये जानते हैं बिग बॉस तेरा कंटेस्ट शेहनास गिल को आज हर कोई जानता है लेकिन कहते हैं प्यार के साथ साथ आपको नफरद भी मिलती है वेल बिग बॉस तेरा कंटेस्ट दिवुलीना और पारस ने शेहनास के खिलाफ काफे कुछ कहा और अब फाइनली शेहनास ने दिया उनहीं जवाब शेहनास ने अपने इंटर्व्यू में बोला मुझे इसने कोई फरक नहीं पढ़ता कि कौन मेरे बारे में क्या कह रहा है मैं उनकी सोच को नहीं बदल सकती हूँ मैंने बिग बॉस हाउस में इन सब का काफ़ी अनुभव किया है इसलिए मुझे पता है हर कोई कहने में सक्षम है ये उनकी पस्नालिटी को दिखाता है मेरा कुछ नहीं जा रहा मैं किसी को जवाब नहीं देना चाहती मुझे तब बुरा लगता है जब वो मेरे फैंस को टागेट करते है उनको कुछ मत बोलो मुझे जो मर्जी बोल दो मैं अब स्ट्रॉंग बन गई हूँ मुझे पता है किस से बात नहीं करनी है वो मुझे पसंद नहीं करते इसमें मैं कुछ नहीं कर सकती मेरे फैंस मुझे बेहत प्यार करते हैं वो कहते हैं कि मुझे में घमंड आ गया है लेकिन आपने मुझसे बात ही नहीं की तो ऐसा कैसे बोल सकते हो आपको बता दे यहां शहनास पारस की बात कर रही है शहनास ने बताया कि वो बिग बॉस और मुझसे शादी करोगे जैसे शोस करने के बाद काफी जादा मैच़र होकी है हाला कि मुझसे शादी करोगे में उनका दिल बिलकुल भी नहीं लगा वेल शहनास ने अपने अपकुमिंग प्रजेक्स के बारे में भी बात की शेहनाज ने बताया कि वो आक्टिंग की दुनिया में कदम रखना चाहती है इस पर उनका पूरा फोकस है शेहनाज ने बताया कि अगर उन्हें अच्छे म्यूजिक वीडियोज ओफर हुए तो वो उसे जरूर करेंगी बल आपका क्या कहना है शेहनाज गिल के स्टेट्मेंट पर बताईए हमें कमेंट बॉक्स में तब तक स्टे टून विट अस